नमस्कार मित्रों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है YouTube channel job alert Guru में। आज हम आपको बताने वाले हैं रीट 2020 की सारी जानकारी। जी हाँ दोस्तों, रीट 2020 में सिलेबस कैसा होगा, इसका एग्जाम कब होगा, इसके लिए क्या पात्रताएं हैं, इसमें टोटल पद हैं इकतीस हज़ार और इसमें कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं रीट 2020 में, और किस सब्जेक्ट के कितने नंबर के क्वेश्चन परीक्षा में आएंगे, कितना समय दिया जाएगा परीक्षा में, टोटल कितने क्वेश्चन होंगे, नेगेटिव मार्किंग क्या होगा, ये सभी जानकारी हमारे द्वारा इस वीडियो में बताई जाएगी। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से अंत तक देखें ताकि आपके मन में कोई सवाल ना रहे। साथ ही दोस्तों अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें, ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट कर लें ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो आपको सूचना मिल जाए। और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो हमारे साथ बने रहिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। रीट का पाठ्यक्रम तय सीमा में तय कर सभी पहलुओं की समीक्षा की जा रही है। पूरी प्रक्रिया पूरी होने के बाद 2 अगस्त को परीक्षा करवाई जाएगी, यानी कि रीट 2020 की परीक्षा है वो 2 अगस्त 2020 में करवाई जाएगी। साथ ही पाठ्यक्रम क्या होगा, किस तरह से होगा, ये भी हम आपको बता देते हैं। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि इसके लिए ELIGIBILITY क्या होती है। रीट 2020 की योग्यता के बारे में हम बात करें तो रीट लेवल फर्स्ट के लिए आपके पास बीएसटीसी प्लस बारहवीं होना चाहिए और रीट लेवल सेकंड के लिए बीएड प्लस ग्रेजुएशन की डिग्री आपके पास होनी चाहिए। अगर आप बीएड अपेयरिंग में हैं या फिर बीएसटीसी अपेयरिंग में हैं तो आप आप रीट 2020 का एग्जाम दे पाएंगे, यानी कि इसका फॉर्म आप भर सकते हैं। इसके बाद में हम बात करते हैं रीट लेवल टू में एक बाल विकास, दो भाषा और केवल दो ही विषय होते हैं, विज्ञान, गणित और सामाजिक विज्ञान। अगर आपके पास स्नातक में साइंस है तो आप विज्ञान विषय गणित चूज कर सकते हैं। अगर आपके आर्ट है तो आपके विषय में सामाजिक विज्ञान ही लेना होगा। अगर मान लीजिए आपके स्नातक में हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत या कोई भाषा है तो कौन सी भाषा और विषय का चयन करेंगे, तो इसके लिए आपका जो विषय रहेगा वो सामाजिक विज्ञान ही रहेगा। साथ में भाषा फर्स्ट या फिर सेकंड, आप अपनी भाषा हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत का चयन कर सकते हैं। आगे हम बात करते हैं कि रीट 2020 में कितने पद होंगे। टोटल पद होंगे इकतीस हजार और इसके लिए 2 अगस्त को परीक्षा आयोजित करवाई जाएगी। साथ ही सरकारी स्कूलों में इकतीस हजार पदों पर भर्ती होगी, जिसमें से छह हजार अस्सी पद ट्राइबल सब प्लान क्षेत्रों के लिए होंगे, यानी कि टीएसपी एरिया के लिए होंगे 6080 पद। आगे हम बात करते हैं सिलेबस के बारे में और एग्जाम पेपर के बारे में। एग्जाम पेपर में किस प्रकार के, किस टॉपिक के प्रश्न होंगे, साथ में ही आपका सिलेबस कैसा होगा, कितने नंबर का कौन सा क्वेश्चन होगा, इसके बारे में हम डिटेल में आपको बताते हैं। रीट 2020 के ELIGIBILITY के बारे में एक बार दोबारा से हम आपको बता दें, कक्षा 1 से 5 तक का प्रथम स्तर होता है और इसके लिए पात्रता दी गई है न्यूनतम 50% अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक या इसके समकक्ष जो भी आपने शिक्षा प्राप्त की है वो प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा बीएसटीसी में उत्तीर्ण या फिर इस कोर्स के अंतिम वर्ष में अध्ययनरत हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अथवा न्यूनतम 45% अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक एवं प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा जो भी नाम से जाना जाता है में उत्तीर्ण या फिर इस कोर्स के अंतिम वर्ष में अध्ययन रहता है जो राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान से होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। या फिर न्यूनतम 50% अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक एवं चार वर्षीय प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र यानी कि स्नातक में बीएलएड में उत्तीर्ण या फिर इस कोर्स के अंतिम वर्ष में अध्ययन रहता है तो आप इसके लिए पात्र हैं। या फिर न्यूनतम 50% अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक एवं शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा शिक्षा विभाग से उत्तीर्ण या फिर इस कोर्स के अंतिम वर्ष में अध्ययन रहता है तो आप इसके लिए पात्र हैं। या फिर स्नातक एवं प्रारंभिक शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा में उत्तीर्ण या फिर इस कोर्स के अंतिम वर्ष में अध्ययनरत हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आगे हम बात करते हैं रीट 2020 लेवल सेकंड के बारे में क्या पात्रताएं हैं। स्नातक और प्रारंभिक शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा में उत्तीर्ण या फिर इस कोर्स के अंतिम वर्ष में अध्ययनरत हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। या फिर आपके पास न्यूनतम 50% अंकों के साथ स्नातक एवं शिक्षा शास्त्र में एक वर्षीय स्नातक यानी कि बीएड में उत्तीर्ण या फिर दो वर्षीय बीएड कोर्स में अंतिम वर्ष में अध्ययनरत हैं तो आप रीट लेवल सेकंड के लिए पात्र हैं। अथवा आपके पास न्यूनतम 50% अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक या फिर चार वर्षीय स्नातक बीए बीएड या फिर बीएससी बीएड उत्तीर्ण या फिर इस कोर्स के अंतिम वर्ष में अध्ययनरत हैं तो आप रीट लेवल सेकंड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आगे हम बात करते हैं रीट 2020 लेवल फर्स्ट और सेकंड के लिए सिलेबस कैसा होगा, साथ ही पेपर में कौन से टॉपिक के कितने नंबर होंगे। लेवल फर्स्ट के लिए बाल विकास एवं शिक्षण विधियों के 30 बहुविकल्प के प्रश्न होंगे जिनका 30 नंबर का होगा, यानी कि एक प्रश्न एक नंबर का होगा। वहीं खंड सेकंड में भाषा होगी, भाषा में हिंदी या फिर अंग्रेजी या फिर संस्कृत या फिर उर्दू, सिंधी, पंजाबी, गुजराती का चयन आवेदन पत्र में अंकित भाषा सूची में ही किया जाना आवश्यक होगा और इस भाग में वही भाषा होगी जो शिक्षा माध्यम की भाषा है, जिसका चयन ऑनलाइन आवेदन में अंकित किया जाएगा। खंड सेकंड होगा वो 30 नंबरों का होगा और 30 ही प्रश्न होंगे। उसके बाद में खंड थर्ड में भाषा सेकंड होगी। सेकंड भाषा में आप हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, सिंधी, पंजाबी, गुजराती सेलेक्ट कर सकेंगे। ये भी आपको ऑनलाइन फॉर्म भरते समय देना होगा। खंड सेकंड में जो आपने भाषा चूज करी है वो आपको खंड थर्ड में चूज नहीं करनी है, दोनों अलग अलग सेलेक्ट होंगे। उसके बाद में रीट लेवल फर्स्ट 2020 में खंड फोर्थ में गणित होगा और गणित के 30 प्रश्न होंगे, 30 अंकों का होगा। वहीं खंड पाँच में पर्यावरण अध्ययन से संबंधित तीस क्वेश्चन होंगे और तीस नंबर के टोटल प्रश्न होंगे। तो इस तरह से टोटल क्वेश्चन हुए वो एक सौ पचास हुए और टोटल नंबर होंगे वो एक सौ पचास होंगे और इसमें आपको समय दिया जाएगा वो ढाई घंटे का दिया जाएगा। आगे हम बात करते हैं प्रश्नों के स्तर के बारे में। बाल विकास एवं शिक्षण विधियां प्रश्न पत्र में कक्षा छह से ग्यारह वर्ष तक की आयु के बच्चों के पठन एवं पाठन के स्तर से संबंधित शैक्षणिक मनोविज्ञान, विद्यार्थियों से के विधिक मानसिक स्तर, उनकी आवश्यकता, उनसे अंतरक्रिया तथा अच्छे शिक्षक के गुण एवं विशेषता आदि के बारे में समझ को परखने वाले प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं भाषा फर्स्ट के प्रश्न पत्र में आवेदन भरते समय अंकित भाषा संबंधित निपुणता की जांच हेतु प्रश्न पूछे जाएंगे जिसे उससे आवेदन पत्र में दर्शाया गया हो। वहीं भाषा सेकंड का चयन आवेदन पत्र में अंकित भाषा सूची में ही किया जाना आवश्यक होगा जिसे उसे आवेदन पत्र में दर्शाया, किंतु यह भाषा फर्स्ट से भिन्न होनी चाहिए, यानी कि अगर आप भाषा फर्स्ट में हिंदी सिलेक्ट करते हैं तो सेकंड में आप हिंदी सिलेक्ट नहीं कर पाएंगे। इस प्रश्न पत्र में भाषा सेकंड की सामान्य समझ, संप्रेक्षण तथा उसकी भेदन क्षमता की फर्क हेतु प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं चार नंबर भाग में गणित तथा पर्यावरण अध्ययन विषय में प्रश्न पत्रों में संकल्पना, समस्या निवारण क्षमता तथा विषय के अध्यापन कौशल से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं पांच नंबर बहुविकल्प प्रश्नों का मानदंड कक्षा एक से पांचवीं तक के राज्य सरकार द्वारा निर्धारित पाठ्यक्रम के आधार पर होगा। आगे हम बात करते हैं रीट लेवल सेकंड में किस प्रकार के कौन से प्रश्न होंगे और कितने नंबर के होंगे। भाग फर्स्ट में बाल विकास एवं शिक्षण विधियों से संबंधित तीस प्रश्न होंगे जिनका नंबर टोटल तीस दिया जाएगा। जिस तरह से रीट लेवल फर्स्ट में दो भाषा थी, इसी तरह से रीट लेवल सेकंड में दो भाषा होंगी और दोनों ही भाषा अलग अलग आपको सिलेक्ट करनी होगी ऑनलाइन फॉर्म भरते समय, और दोनों भाषाओं के तीस तीस प्रश्न होंगे और दोनों ही भाषाओं में आपको तीस तीस नंबर दिए जाएंगे। वहीं खंड फोर्थ में गणित एवं विज्ञान के शिक्षण हेतु, वहीं फोर्थ में ए में गणित एवं विज्ञान विषय के साठ बहु विकल्प प्रश्न होंगे और जिसमें साठ नंबर दिए जाएंगे, या फिर सामाजिक अध्ययन के शिक्षण हेतु और साथ ही ब सामाजिक अध्ययन विषय के साठ प्रश्न होंगे जिसमें साठ अंक आपको दिए जाएंगे, या फिर अन्य कोई शिक्षण हेतु आपका विषय है उसके भी साठ प्रश्न होंगे और साठ अंक के टोटल प्रश्न होंगे। अब हम बात करते हैं रीट लेवल सेकंड प्रश्नों का स्तर क्या होगा। बाल विकास एवं शिक्षण विधियां प्रश्न पत्र में ग्यारह से चौदह वर्ष तक की आयु के बच्चों के पठन एवं पाठन के स्तर से संबंधित शैक्षणिक मनोविज्ञान, विद्यार्थियों के विधिक मानसिक स्तर, उनकी आवश्यकता, उनके अंतरक्रिया तथा अच्छे शिक्षक के गुण एवं विशेषता आदि के बारे में समझ को परखने वाले प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं भाग दो में भाषा फर्स्ट के प्रश्न पत्र में आवेदन भरते समय अंकित भाषा जिससे आवेदन पत्र में दर्शाया गया उससे संबंधित निपुणता की जांच हेतु प्रश्न पूछे जाएंगे।
वहीं भाग थर्ड में भाषा सेकंड के लिए चयन आवेदन पत्र में अंकित भाषा सूची में से किया जाना आवश्यक होगा, जिसे आवेदन पत्र में दर्शाया गया, किंतु यह भाषा फर्स्ट से भिन्न होगी और इस प्रश्न पत्र के भाग सेकंड की सामान्य समझ, संप्रेषण तथा उनकी बोधन क्षमता के परख हेतु प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं भाग चार में गणित एवं विज्ञान तथा सामाजिक अध्ययन विषय प्रश्न पत्रों में संकल्पना, समस्या निवारण क्षमता तथा विषय के अध्यापन कौशल से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं राज्य सरकार द्वारा निर्धारित कक्षा छह से आठ के गणित एवं विज्ञान विषय में समान अनुपात में तीस परसेंट गणित विषय के तथा तीस परसेंट विज्ञान विषय के तथा सामाजिक अध्ययन के साठ परसेंट पाठ्यक्रम अनुसार पूछे जाएंगे। बहुविकल्प प्रश्नों का मानदंड कक्षा छह से आठ तक के राज्य सरकार द्वारा निर्धारित पाठ्यक्रम के आधार पर होगा, लेकिन प्रश्नों का कठिनाई स्तर सीनियर सेकेंडरी यानी कि बारहवीं तक का होगा। दोस्तों ये तो था आज का हमारा वीडियो REET 2020 लेवल फर्स्ट और सेकंड में पाठ्यक्रम होगा वो 90% यही होगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, आपके समझ में आई होगी। अगर फिर भी आपके मन में सवाल विचार तो आप में कमेंट कर सकते हैं, हमारी तरफ से आपको तुरंत रिप्लाई किया जाएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग। आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।